हेलो गाइस, नमस्कार, मेरा नाम है करण प्रताप, आप देख रहे हैं Smart Point. दोस्त नया लुक देख के चौंकना मत, बस कुछ टेंशन था तो हटवा दिया, ठीक है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप लोग SBI का CSP लेना चाह रहे हो तो आपको क्या जो प्रोसीजर है, क्या प्रोसीजर अपनाना चाहिए जिससे कि आपको SBI का CSP मिल जाए, ठीक है। एक बात याद रखना, ये जो मैं प्रोसीजर आपको बताने वाला हूँ भाई, ये भाई हंड्रेड वन परसेंट रियल है और सच है, मतलब कि एकदम सच प्रोसीजर है, कोई झूठ बात नहीं मैं बोलूँगा इसमें, कोई आपको घुमा फिरा के नहीं बोलूँगा, ये नहीं कहूँगा मैं आपको नंबर दे रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, कुछ नहीं। जो बताऊँगा रियल बताऊँगा, कैसे CSP पॉइंट आपको मिलेगा, कैसे काम करना पड़ेगा, कैसे कमीशन मिलेगा और क्या प्रॉब्लम आती है, सारी कुछ आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन पूरा एंड तक वॉच करके जाना, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे कि अगर हमको SBI का CSP पॉइंट चाहिए तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा।
देखिए बहुत से लोग ऐसे होते
हैं जो SBI का CSP लेने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, यूट्यूब पे जाते हैं और सर्च करते हैं how to apply SBI का CSP, मतलब how to apply SBI CSP, ठीक है। SBI CSP कैसे लें। अब भाई उन्होंने क्या किया, दो चार वीडियो देख लिया, उनको उस वीडियो में किसी का नंबर मिल गया या फिर किसी का Whatsapp Group मिल गया, तो डायरेक्ट गए उस नंबर पे मैसेज किया कि हमको CSP चाहिए। अगले बंदे ने बोला हम दिला देंगे, इतने पैसे ट्रांसफर कर दो, उन्होंने पैसे भी ट्रांसफर कर दिए, बाद में कुछ मिला भी नहीं, ठीक, हो गया फ्रॉड। तो भाई कुछ बंदे ऐसे भी होते हैं जो गूगल पे जाके सर्च करते हैं, वहाँ से अप्लाई कर देते हैं, फिर वहाँ से उन, उनके साथ फ्रॉड होता है। तो सबसे पहले आप एक बात समझ लो कि जो CSP है भाई वो इतनी आसानी से नहीं मिलता है, ठीक है। इतनी आसानी से आपको CSP नहीं मिलेगा, वो टाइम लेता है थोड़ा। अब मैं आपको ये बताऊंगा अगर आपको CSP चाहिए तो उसका सही प्रोसीजर क्या है। भाई ना तो आपको गूगल पे जाना है, ना आपको यूट्यूब पे जाना है। हालांकि बेशक आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हो, लेकिन अप्लाई करने के लिए यूट्यूब पे नहीं जाना है, ना कि अप्लाई करने के लिए गूगल पे जाना है, किसी भी क्रोम ब्राउजर पे नहीं जाना है अगर आपको CSP अप्लाई करना है तो। इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको जाना है अपनी होम ब्रांच, नज़दीकी होम ब्रांच होनी चाहिए जो कि लगभग 10 या 15 किलोमीटर की रेंज में होगी, चल जाएगी। यानी कि आपका जो घर है, आपके घर से ब्रांच कम से कम 15 किलोमीटर की दूरी पे हो, यानी कि जो ब्रांच CSP देती है वो अपने 15 किलोमीटर के एरिया में देती है। 15 किलोमीटर से अगर आप बाहर हो तो आपको ब्रांच की CSP नहीं मिलेगी, ठीक है। अगर आप 15 किलोमीटर के अंदर हो तो आपको CSP मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप ब्रांच जाते हो, ठीक है, ब्रांच जाकर सबसे पहले जो है आपको अपने मैनेजर से बात करनी पड़ेगी कि सर मैं ग्रेजुएट हूँ या फिर इंटर पास हूँ और हालांकि मैं एक CSP लेना चाहता हूँ जिसमें बैठ के काम कर सकूँ, बैंक के साथ जुड़ सकूँ, ठीक है। अगर आपके संबंध अच्छे हैं पहले से मैनेजर से तो, तो आपका काम आसानी से हो जाएगा, वरना मैनेजर आपके मुंह पे मना कर देगा, ठीक है। वो कहते हैं ना, first impression is the last impression. तो पहले तो आपको जाके मैनेजर को मनाना पड़ेगा, या फिर थोड़ा बहुत अगर पैसे ऐसे ले रहा है तो वो भी देने पड़ेंगे आपको, ठीक है। अगर मैनेजर कहता है ठीक है भाई हम आपको CSP दे देंगे, तो मतलब कि आपका काम बन गया, ठीक है। कुछ नहीं करना है। अगर मैनेजर कह देता है कि हम आपको CSP देने के लिए रेडी हैं, तो मैनेजर से ये पूछ लें, सर आप मुझे CSP कौन सी कंपनी से दिलाओगे। जैसे कि कंपनी होती है CSP देने वाली जो कंपनी होती है उनका नाम है ऑक्सीजन है, जियो मास्क है, फिया है, और भी बहुत सारी कंपनी है जो कि आपको एक सीएसपी पॉइंट दिलाती है, ठीक है। मैनेजर किसी भी कंपनी से आपको पॉइंट दिला सकता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। जिस भी कंपनी से मैनेजर आपको पॉइंट दिलाए उस कंपनी के एरिया मैनेजर का नंबर ले लीजिए मैनेजर से, ठीक है। मैनेजर आपको उस कंपनी के एरिया मैनेजर का नंबर दे देगा। फिर आपको क्या करना है, उस एरिया मैनेजर को कॉल करना है कि सर ऐसे ऐसे मैं इस ब्रांच से बोल रहा हूँ, मुझे यहाँ सीएसपी चाहिए, बैंक में मैंने बात कर ली है, बीएम सर रेडी हैं सीएसपी देने के लिए, कृपया करके आप मुझे कोड दे दीजिए, ठीक है। तो वो अगर वो भी राजी हो जाएंगे, हालांकि राजी वो भी हो जाएंगे क्यों बीएम सर जब रिक्वेस्ट यहाँ से मेल करेंगे सीएसपी के लिए तो वो राजी हो जाएंगे, उनको देना पड़ेगा, ठीक है। फिर जो है वो आपको डॉक्यूमेंट बनवाएंगे। डॉक्यूमेंट क्या क्या बनवाएंगे सबसे पहले आप वो समझो। आपका आधार कार्ड लगेगा, पैन कार्ड लगेगा, आईएफबीएफ एग्जाम की कॉपी लगेगी, आपका सिविल रिपोर्ट लगेगा, आपका पुलिस वेरिफिकेशन लगेगा, एक एग्रीमेंट बनता है वो लगेगा। सीएसपी अप्लाई करने के लिए और भी फॉर्म आते हैं जो कि आपको एरिया मैनेजर देगा, वो सब भरने पड़ेंगे। तो लगभग कुछ पंद्रह सोलह पेजों की जाके फाइल रेडी होती है। वो सब फाइल रेडी होने के बाद आपको कंपनी को सेंड कर देनी है, ठीक है। जब आप कंपनी को सेंड कर दोगे तो लगभग एक महीने बाद आपका कोड बन के रेडी हो जाता है। अगर नया कोड बनना है तो एक महीना लग जाता है, आपका कोड बन के रेडी हो जाता है, ठीक है। कुछ कंपनी ऐसी होती हैं जो कि सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाती हैं, ठीक है। जैसे कि ऑक्सीजन है, वो सिक्योरिटी डिपॉजिट करा लेती है दस हज़ार रुपये, ठीक है। तो आपको दस हज़ार रुपये कंपनी के अकाउंट में डालना होता है, वो कोई फ्रॉड नहीं है, वो आपको डालना ही पड़ेगा। आप अपने मैनेजर से भी पूछ सकते हो, वो डालना ही पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो है जब आपका कोड बन के रेडी हो जाता है तब जो है ब्रांच में आता है अप्रूवल के लिए। फिर आपको अपनी ब्रांच में जाना है और बीएम से बात करना है कि सर हमारा कोड बन गया है और आपके पास अप्रूवल के लिए आ चुका है, आप कृपया करके उसको अप्रूव कर दीजिए। ब्रांच मैनेजर आपका कोड अप्रूव कर देगा, ठीक है। अब बात ये आती है जब कोड अप्रूव हो जाएगा तो हमको काम कैसे स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आप एक बात समझ लीजिए कि अगर आप एक सीएसपी ले रहे हो तो सारा काम आपको खुद से करना पड़ेगा। मतलब कि जो भी सेटअप है, लैपटॉप से लेके फ़ोन से लेके वाईफाई से लेके फिंगरप्रिंट डिवाइस, प्रिंटर, सब कुछ आपका रहेगा, कैश भी आपका रहेगा। मतलब कि बहुत से लोगों के मन में एक सवाल रहता है क्या कैश हमको बैंक देगी? कैश बैंक आपको नहीं देती है, कैश भी आपको अपनी तरफ से रखना पड़ता है, ठीक है। यानी कि टोटल जो भी इन्वेस्टमेंट है लगभग कुल मिला के मोटा मोटा अगर मैं जोड़ूं विद कैश के एक लाख रुपए का हो जाएगा आपका, ठीक है। एक लाख रुपए का भाई आपका इन्वेस्टमेंट हो जाता है। क्यों आप लैपटॉप भी नया लोगे, अगर पहले से तो बात अलग है, और, और आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस चाहिए, वाईफाई लगवाना चाहिए, आपकी दुकान में कैमरा होना चाहिए, प्रिंटर होना चाहिए, और बिजली की इलेक्ट्रिसिटी सब कुछ होना चाहिए भाई। पूरा जो बैंकिंग में होता है वही आपको यहाँ भी चाहिए, ठीक है। सब कुछ आपके पास होना चाहिए। और जो आपका लैपटॉप है वो आपका मैप हो जाता है, ठीक है। ये तो हो गया कि आपको सीएसपी कैसे मिलेगा, ये मैंने आपको पूरा प्रोसीजर बता दिया कि सीएसपी आपको कैसे मिलेगा, बहुत अच्छा प्रोसीजर बताया भाई, और यही रियल है, ठीक है। अब बात ये आती है कि काम कैसे करना है। भाई साहब देखो, पॉइंट मिल जाता है, फिर आपकी लोकेशन डिसाइड हो जाती है। लोकेशन तो पहले ही डिसाइड हो जाती है कि हमको पॉइंट कहाँ चलाना है। आपको पॉइंट ओपन करना है, आपकी साइट लॉगिन हो जाती है। साइट लॉगिन होने के बाद जैसे आप ट्रांजेक्शन करेंगे, जैसे कि मान लीजिए विड्रॉ करते हैं, मनी ट्रांसफर करते हैं, अकाउंट ओपनिंग करते हैं, बैलेंस इंक्वायरी करते हैं, मेंटेनेंस बैलेंस रखते हैं, कुछ भी करते हैं एक्स वाई जेड, आपको उस चीज़ का कमीशन मिलता है, ठीक है। सीएसपी में क्या होता है भाई, आपको कमीशन मिलता है, सैलरी नहीं मिलती है। आप इसमें जितना ज़्यादा काम करोगे उतना ही यहाँ पर आपको कमीशन मिलेगा, ठीक है। मतलब जितना ज़्यादा काम कर लोगे उतना यहाँ पर आपको कमीशन मिलेगा। अब बात यह आती है कंपनी, जो कंपनी आपको पॉइंट देगी वो कंपनी आपसे करवाएगी बीमा, यानी कि ट्रिपल एस। ट्रिपल एस क्या होता है? सुरक्षा बीमा योजना, ठीक है। जैसे कि P M S B I, P M J J Y और अटल पेंशन योजना, ये तीन बीमा होते हैं जो कंपनी आपसे कहेगी भाई तीन बीमा करो और अकाउंट ओपन करो, बस मुझे कुछ नहीं चाहिए तुमसे, मुझे एक महीने के अंदर टोटल नब्बे एस एस करके दो। यानी कि एस एस का मतलब हो गया बीमा, अकाउंट ओपनिंग और तीनों बीमा मिला के बोलते हैं एस एस, कि हमको एक महीने के अंदर अंदर आप नब्बे यानी कि नाइन्टी जो है एस एस करके दो, कैसे भी दो मुझे नहीं मालूम, ठीक है। अगर आप एस एस करके नहीं देंगे तो कंपनी आपका जो कोड है टेम्परेरी बंद भी कर सकती है, कमीशन भी रोक सकती है, और हो सकता है बैंक वाले भी आपको प्रेशर करें कि आप भाई जाओ बीमा करो, मुझे नहीं मालूम कैसे करोगे, अकाउंट ओपन करोगे, मुझे नहीं मालूम कैसे करोगे, ठीक है। ये होता है काम करने का तरीका, पहली बात समझो आप, ठीक है। लेकिन सीएसपी लेने के बाद आप लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ेगा। क्यों परेशान होना पड़ेगा भाई? सीएसपी तो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके बाद जो काम का लोड आएगा वो आप नहीं झेल पाओगे भाई। मैं सच बता रहा हूँ, आप काम का लोड नहीं झेल पाओगे, इतना ज़्यादा लोड होता है काम का, ठीक है। ट्रिपल एस करने होते हैं, अकाउंट ओपन करने होते हैं, बहुत कुछ होता है और कमीशन भी आता है। तो मैंने आपको केवल क्या प्रोसीजर बताया कि आपको सीएसपी कैसे मिलेगा, उसमें काम कैसे करना है, उसका जो पैसा आता है, कमीशन आता है, वो कैसे आता है, वो भी बता दिया। कमीशन का सीधा फंडा है, जितना ज़्यादा काम उतना ज़्यादा कमीशन, जितना कम काम उतना कम कमीशन, ठीक है। ये बात आप याद रखो। और भी बहुत सारे फंडे हमारी सीएसपी में, अगर कोई फंडा आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता के जाओ, उसके ऊपर भी एक नया वीडियो बना देंगे, ठीक है। और भाई साहब इस तरीके से अगर आप सीएसपी अप्लाई करोगे ना तो रिजेक्ट होने की तो चांस नहीं है भाई, रिजेक्ट हो ही नहीं सकता, लिख के ले लो, कोरे कागज में आपको लिख के दे सकता हूँ। अगर आप इस तरीके से सीएसपी अप्लाई करते हो तो रिजेक्ट होने का कोई भी चांस नहीं है, ठीक है। भाई साहब अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना आगे के वीडियो देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आप लोगों से दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए।